Hello friends, welcome to Bliss World. This is Aparna और आपका स्वागत करती हूँ मैं इस ब्रांड न्यू वीडियो में। तो मैं आज एक yes Or no का वीडियो बना रही हूँ। काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपके होते हैं जहाँ पे आपको आंसर जो है डीप में नहीं चाहिए होता है, सिर्फ यार आप मतलब हमेशा सोचते हैं कि यार yes Or no में बताओ यार, ये इतना ज़्यादा लंबा चौड़ा डिस्कशन नहीं चाहिए। सॉरी <laughs> मम्मी खाना बना रही है। सो, uh, काफ़ी ज़्यादा लंबा डिस्कशन है, लंबा लंबी सारी चीज़ें हैं, वो सारी चीज़ें हमें नहीं जानी है, हमें बस जानना है yes Or no. उतने में ही बताओ कि uh, ये मतलब आंसर जो है ये येस है या नो है, ज़्यादा डीप में नहीं चाहिए। तो इसीलिए स्पेसिफिकली मैं आज ये वीडियो बना रही हूँ। तो मैंने ऐसे कई सारे वीडियोज़ पहले भी बनाए हैं yes Or no के, जहाँ पे आंसर आपको ऑन पॉइंट मिलेगा कि येस है या नो है, ज़्यादा उसके साथ क्यों नहीं है, क्यों हाँ है, ये सब ज़्यादा डीप में नहीं गई हूँ मैं। तो वो दोनों जो वीडियो मैंने पहले बनाया है उसका भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, या फिर आई बटन में जो है यहाँ पे इस कॉर्नर में, यहाँ पे इस कॉर्नर में, यहाँ पे जो आई बटन आएगा उसमें मैं दे दूँगी, तो आप वहाँ से क्लिक करके आप देख सकते हैं वो वीडियो। अम, तो वो वीडियो देख के, ये वीडियो देख के आप बेस्ट ऑफ थ्री कर सकते हैं कि आपको तीनों में से कौन सा, मतलब अगर दो येस आए एक नो आए तो <laughs> येस ले लीजिएगा। अम, अगर आपको दोनों येस यानी कि तीनों येस आए तो येस ही हो गया, तीनों नो आए तो नो हो गया। तो ऐसे बेस्ट ऑफ थ्री करके आप देख सकते हैं, या फिर इसमें से ही आप तीन पाइल्स चूज़ कर सकते हैं और फिर उनमें से बेस्ट ऑफ थ्री कर सकते हैं, बेस्ट ऑफ फाइव कर सकते हैं। तो आपके हिसाब से है, आपको जो करना है कीजिए। इसमें मैंने आपको पूरा फ्रीडम दे रखा है आपको करने का, तो मैं ये नहीं कह रही हूँ कि एक ही पाइल चूज़ करना है और फिर उसी आंसर के साथ आपको स्टिक करना है। साथ ही मैं बता देना चाहती हूँ कि ये जनरल रीडिंग है गाइज, इसको जनरल रीडिंग की तरह ही लीजिए। आपको अगर पर्सनली yes Or no जानना है, पर्सनल रीडिंग जानना है, तो आप मुझे लिंक में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखी है, वहाँ से आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरे वेबसाइट से भी आप tarot reading का जो है बुकिंग अपॉइंटमेंट ले सकते हैं, तो वैसे भी आप वहाँ से भी आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। आप पे डिपेंड करता है। तो जैसे कि मैंने कहा कि आप एक पाइल चूज़ कर सकते हैं, दो कर सकते हैं, तीन कर सकते हैं। आपको पूरा वीडियो देखना है, फिर आप पूरे अपने हिसाब से देख के चूज़ कर सके, आप जो आपको करना है आप कीजिए। सो पिकअप जो कर रहे हैं उनके लिए मैं बताना चाहती हूँ कि ये कौन कौन से crystals है, फिर आपको पिकअप करने के लिए भी आसानी होगी। तो सबसे पहला क्रिस्टल जो है उनाकाइट है, card number one unakite, card number two howlite, ये हाउलाइट का क्रिस्टल है। पाइल नंबर थ्री सोडालाइट, ये सोडालाइट का क्रिस्टल है। फोर क्लियर क्वार्ट्ज, Pile number five amazonite, pile number six bloodstone, pile number seven sunstone and last pile number eight aquamarine. तो आपको जो भी पिक करना है, crystals जितने पिक करने हैं आप कीजिए और उनमें से आप डिसाइड कीजिए। मोस्टली ऑड नंबर पिक कीजिए ताकि आपको चूज़ करने के लिए आसानी होगी, यानी कि पाँच चूज़ कर सकते हैं आप, तीन चूज़ कर सकते हैं, सात चूज़ कर सकते हैं। ओके, सो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो के साथ। सबसे पहला क्रिस्टल जो है वो है उनाकाइट। तो मैं बता देना चाहती हूँ, काइंडली गाइज अंडरस्टैंड, मैं ज़्यादा डीप में इसका आंसर नहीं देना चाहती हूँ। कई लोगों को सिर्फ ऑन पॉइंट चाहिए होता है, इसलिए मैंने ये वीडियो बना रखा है। आपको अगर डीप में आपके प्रॉब्लम्स जानने हैं तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके बता सकते हैं आपका जो प्रॉब्लम है, तो मैं उस पर वीडियो बना दूंगी। तो वो भी जनरल रीडिंग ही होगा। अगर आपको personal reading चाहिए तो मैंने आपको बोला है कि आप डिस्क्रिप्शन में लिंक जो है उससे मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहला क्रिस्टल है उनाकाइट। उनाकाइट के बारे में जानते हैं। उनाकाइट के लिए आया है एम्प्रेस। तो इसके इसको तो डेफिनेटली देख के मैं येस बोलूँगी। तो उनाकाइट वालों के लिए गुड न्यूज़ है, तो येस है। आ, आपका जो भी क्वेश्चन आपने पूछा था उसका आंसर येस है। ओके, हाउलाइट के पे बढ़ते हैं। हाउलाइट क्रिस्टल जो है उसकी तरफ बढ़ते हैं। पाइल नंबर टू। तो पाइल नंबर टू के लिए ओके टॉवर आया है, तो मैं नो बोलूँगी, ठीक है। तो ये आपके लिए है no. Pile number three sodalite, देखते हैं आपके लिए क्या आया है। फोर ऑफ वॉन्ड्स, काफ़ी अच्छा कार्ड है, काफ़ी पॉजिटिव कार्ड है, तो इसके लिए मैं बोलूँगी येस। बढ़ते हैं fourth, clear quartz. Clear quartz के लिए आया है स्टार। अगेन काफ़ी ज़्यादा अच्छा कार्ड है, होप फेथ का कार्ड है, तो क्लियर क्वार्ट्ज वालों के लिए मैं बोलूँगी येस। अमेजोनाइट की तरफ बढ़ते हैं। अमेजोनाइट जिन्होंने चूज़ किया है उनके लिए देखते हैं आपके लिए क्या कार्ड आया है। एट ऑफ सोर्ड्स। तो थोड़ा नेगेटिविटी की तरफ झुक रहा है कार्ड, तो अमेजोनाइट वालों के लिए मैं बोलूँगी नो। ब्लड स्टोन जिन्होंने चूज़ किया है उनके लिए देखते हैं फाइव ऑफ वॉन्ड्स आया है, कॉन्फ्लिक्ट का कार्ड आया है, तो नो बोलूँगी मैं।
तो ब्लड स्टोन जिन्होंने चूज़ किया है, सॉरी नो। सनस्टोन की तरफ बढ़ते हैं। सनस्टोन जिन्होंने चूज़ किया है उनके लिए देखते हैं क्या कार्ड आ रहा है। टेन ऑफ सोर्ड्स, अगेन मैं बोलूँगी नो, क्योंकि एंड का कार्ड है, किसी तरह से एंड हो रहा है कुछ, तो ठीक है, डीप में नहीं जा रही हूँ मैं। तो सनस्टोन के लिए मैं बोलूँगी नो। लास्ट है card of the day, aquamarine. Aquamarine जिन्होंने चूज़ किया है उनके लिए देखते हैं कौन सा कार्ड आ रहा है। उनके लिए आया है एस ऑफ वॉन्ड्स। तो पॉजिटिव नोट पे एंड कर रहे हैं हम वीडियो। एस ऑफ वॉन्ड्स यानी कि बहुत अच्छा कार्ड है, पॉजिटिव कार्ड है। तो अमेजोन सॉरी एक्वामरीन जिन्होंने चूज़ किया है उनके लिए मैं बोलूँगी येस। सो काफ़ी अच्छे कार्ड्स आए हैं, काफ़ी पॉजिटिव भी कार्ड्स आए हैं। जो पॉजिटिव कार्ड्स आए हैं वो तो एक्सट्रीम पॉजिटिव आए हैं, जो नेगेटिव आए हैं ठीक है, नो है फॉर नाउ। आपका बेस्ट ऑफ थ्री अगर आपने किया है, बेस्ट ऑफ फाइव अगर आपने किया है, बेस्ट ऑफ सेवन आपने किया है, आई होप कि आपको पॉजिटिव ही रिजल्ट मिला हो। So thank you so much for watching this video guys. आप आई होप कि मुझे आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, मैं होप करती हूँ आपको अगर अच्छा लगा है तो शो योर लव, लाइक कीजिए इस वीडियो को, कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको कौन सा, अगर आपने best of five best of three किया है तो आपको येस आया है या नो आया है। मुझे भी अच्छा लगेगा आपको क्या आया है ये जानने के लिए। personal reading चाहिए कि येस ये येस क्यों है या फिर नो ये नो क्यों है, डीप में जो मैं ये वीडियो में नहीं गई हूँ तो डीप में अगर आपको जाना है तो डेफिनेटली लिंक दी गई है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, मैं मुझे कांटेक्ट करने की ज़रूर कांटेक्ट कीजिए। एंड um, इस वीडियो को लाइक कीजिए, आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियोस मैं काफ़ी ज़्यादा बनाती रहती हूँ। आई बटन में मैंने यहाँ पे जो है पहले वाला yes or no वीडियो जो है वो भी डाल रखा है, तो अगर आपको इसमें आंसर अच्छे से नहीं मिला हो तो वो वीडियो भी जाके चेकआउट कर सकते हैं। उसको तो आपने बहुत ज़्यादा प्यार दिया इस वीडियो को, थैंक यू सो मच. और ऐसे ही इस वीडियो को भी प्यार दीजिए। I'll see you in my next video. Till then, bye bye, enjoy. और कोरोना जो चल रहा है उससे सेफ रहिए। Thank you so much for watching guys, bye bye.